नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन नीज नेशन और मैं हूँ आपके साथ नेहा करनाटक के कॉलेज से हिजाब को लेकर शुरू हुए विवाद पर राजनती थमने का नाम नहीं ले रही है एक बार फिर AIMIM प्रमुक असदुद्दीन OLC ने हिजाब विवाद पर ट्वीट किया है OLC ने एक वीडियो ट्वीट करते हुए क्याप्शन में लिखा इन्शा अल्ला एक दिन एक हिजाबी प्रधान मंतरी बनेगी ट्वीट किये गए वीडियो में OLC कह रहे हैं हम अपनी बेटियो को इन्शा अल्ला अगर वो फैसला करती हैं कि अम्मा अब भी मैं हिजाब पहनूंगी तो अम्मा अब्बा कहेंगे बेटा पहन तुझे कौन रोगता है हम देखेंगे हिजाब नकाब पहनेंगे कॉलिज भी जाएंगे कलेक्टर भी बनेंगे बिजनिसमैन भी बनेंगे SDM भी बनेंगे और एक दिन इस देश एक बच्ची हिजाब पहन कर प्रधान मंतरी भी बनेगी इसके बाद अगर आपको बताते चले कि हिजाब का मुद्दा तूल पकड़ गया है इससे पहले सद्धिन ओवेसी ने हिजाब विवाद ने पुट्टा स्वामी फैसले का हवाला दिया था ओवेसी ने कहा था भारत का संविधान अलिकार देता है कि आप चादर ओड़े नकाब ओड़े या हिजाब ओड़े पुट्टा स्वामी का जस्मेंट आपको इस बात की इजादत देता है यह हमारी पहचान है मैं सलाम करता हूँ उस लड़की को जिसने उन लड़कों को जबाब दिया बैरने और घबराने के जरूरत नहीं है उत्तर परदेश में एक चुनावी डैली को संबोधित करते हुए OVC ने कहा था कि कोई भी मुसलिम महिला भी न किसी डर के हिजाब पहन सकती है OVC के बियान पर BJP के प्रवक्तर राकेश तिरपाथी ने निशाना साधा है राकेश तिरपाथी ने कहा असदीन OVC का ये मुगलता-क्रमुगलता ही रहेगा जहाँ एक तरफ है मुस्लिम महिलाओं को परदे में रखना चाहते हैं ये उनकी तकिया नूसी संकिर्ण और कटरबंती सोच है लेकिन आप मुस्लिम महिलाओं और लड़किया आगे बढ़ रही है और स्वाबलंबी हो रही है उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी की सरकार ने मह और 3 तलाग से उन्होन देने का काम किया आज हजी आतरा पर बिना मरर्म के जाने की छूट देने का काम किया अब मसुद्दीन और वासी की बातों में मुस्लिम महिलाओं फसने वाली नहीं है या कितनी भी कटरबंती मुलाना के कट मुले के दबाव में इस तरीके की बयान बाजी करके इन लोगों को बढ़काने की कोशिश करते रहे हैं तमाम ऐसी खबरों के लिए बने रहे हैं नेक्स नाइड नीज नेशन के साथ धन्यवाद